वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel YUBAN ACADEMY पे आपका स्वागत है। आज हम Geography का पहला चैप्टर संसाधन एवं उपयोग का जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है डिस्कस करने वाला है, करने वाले हैं, ठीक है। ये चैप्टर बहुत बड़ा है, इसको इसलिए इसका जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है पार्ट वाइज डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। पहले कुछ कमेंट पढ़ लेते हैं, कल वाले वीडियो पे जो कमेंट आया है। पहला कमेंट है कि रहमत खान जी का, इसका 31 क्वेश्चन सही हुआ थर्टी फोर में से, बहुत अच्छा, ऐसे ही तैयारी बेहतर कीजिए। उसके बाद पीयूष कुमार है, सर मेरा चौंतीस में चौंतीस आया, बहुत बढ़िया पीयूष जी, ऐसे ही तैयारी को बेहतर बनाइए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट और कमेंट पढ़ लेते हैं। सुरेंद्र यादव जी ये बोलते हैं तीस में से तीस सही हुआ चौंतीस में से, ठीक है, अच्छे से तैयारी कीजिए, चौंतीस में चौंतीस सही कीजिए। ये देखिए बीबी फा, फातिमा जी इसका उल्टा लिख दिए हैं, इसका बत्तीस सही हुआ चौंतीस क्वेश्चन में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उसके बाद है आर्यन राज जी का, सर मेरा इकतीस सही हुआ चौंतीस में, बहुत बढ़िया आर्यन राज जी, ठीक है। नेक्स्ट और पढ़ लेते हैं, कुछ कमेंट है। उसके बाद है अनुज राज, धन्यवाद गुरुजी, आप निस्वार्थ भाव से मदद कर रहे हो, thank you. इसका तैंतीस सही हुआ चौंतीस में, बहुत बढ़िया, ऐसे ही बेहतर तैयारी कीजिए अनुज जी। नेक्स्ट है अरविंद कुमार जी का, इसका चौंतीस में से चौंतीस क्वेश्चन सही हुआ, बिल्कुल ऐसे ही मेहनत करते रहिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं, आप भी बताइएगा आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ आज के वीडियो में, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि दूसरा पृथ्वी सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? Rio de Janeiro, New York, Johannesburg, Stockholm. देखिए पहला, दूसरा, तीसरा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दूसरा पृथ्वी सम्मेलन जो हुआ था ये न्यूयॉर्क में हुआ था। कहाँ हुआ था? न्यूयॉर्क में। ये कब हुआ था? तो उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था दूसरा पृथ्वी सम्मेलन। लेकिन अगर आपको पहले पूछेगा पहला पृथ्वी सम्मेलन, तो पहला पृथ्वी सम्मेलन जो है रियो डी जेनेरियो में हुआ था। कहाँ हुआ था? रियो डी जेनेरियो में, ठीक है। कब हुआ था ये पूछेगा तो ये उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में। और एक इंपॉर्टेंट है तीसरा, तीसरा कहाँ हुआ था? ये जोहान्सबर्ग में तीसरा हुआ था, कि ठीक है, ये थर्ड है जोहान्सबर्ग में। ये कब हुआ था? तो ये दो हज़ार दो में हुआ था। कब हुआ था? दो हज़ार दो में। तो पहला कब हो गया? उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में, और दूसरा कब हो गया? उन्नीस सौ संतानवे में न्यूयॉर्क में, और तीसरा कब हो गया? दो हज़ार दो में जोहान्सबर्ग में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दूसरा पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो न्यूयॉर्क में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि संसाधन के संरक्षण हेतु सर्वप्रथम किसने वकालत की थी? नेहरू जी ने, क्लब ऑफ रोम ने, संयुक्त राष्ट्र ने, जापान ने। तो संसाधन के संरक्षण हेतु जो सर्वप्रथम वकालत की थी वो कौन किया था? क्लब ऑफ रोम के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा club of Rome. Next question पे चलते हैं, सब काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब है। किसने कहा था संसाधन होते नहीं बनते? ये पूछा गया क्वेश्चन है। जिमरमैन, महात्मा गांधी, संदीप पांडे, इनमें से कोई नहीं। तो संसाधन होते नहीं बनते हैं, ये कथन किसका था? तो जिमरमैन साहब का था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
चार नंबर है कि सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? मानवकृत, नवीकरणीय, अजैव, अनवीकरणीय। तो नवीकरणीय संसाधन किसको कहते हैं? जिसका हम बार बार उपयोग कर सकते हैं। तो सौर ऊर्जा का हम बार बार उपयोग कर सकते हैं, तो ये क्या हो गया? ये हो गया नवीकरणीय। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि सौर ऊर्जा कौन सा संसाधन है? तो नवीकरणीय संसाधन है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पाँच नंबर क्वेश्चन है कि प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में कौन सा कन्वेंशन हुआ था? अफ्रीकी कन्वेंशन, वेटलैंड कन्वेंशन, विश्व आपदा कन्वेंशन, इनमें से कोई नहीं। तो उन्नीस सौ अड़सठ में जो कन्वेंशन हुआ था उसको हम क्या, कौन सा कन्वेंशन कहते हैं? उसको अफ्रीकी कन्वेंशन कहते हैं। ठीक है, इसे भी पूछ सकता है कि संसाधन संरक्षण के लिए कौन सा कन्वेंशन हुआ था, तो अफ्रीकी कन्वेंशन हुआ था। ये भी पूछ सकता है अफ्रीकी कन्वेंशन कब हुआ था, ये अफ्रीकी कन्वेंशन उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था। ठीक है, तो दो क्वेश्चन बन गया। और एक वेटलैंड कन्वेंशन भी याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो वेटलैंड कन्वेंशन जो हुआ था ये उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ इकहत्तर। और अफ्रीकी कन्वेंशन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था। ठीक है, दोनों क्वेश्चन याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। छह नंबर है कि लेटेराइट मृदा का रंग होता है पीला, लाल, काला, भूरा। तो लेटेराइट मृदा का जो रंग होता है कैसा होता है? लाल होता है। ठीक है, ये पूछेगा किसके, किस कारण से लेटेराइट मृदा का ला, रंग लाल होता है, तो ये अल्युमिनियम और अल्युमिनियम एवं लोहे के ऑक्साइड के कारण होता है। ठीक है, अल्युमिनियम और लोह के ऑक्साइड के कारण होता है। ठीक है, याद रखिएगा किसके कारण? अल्युमिनियम और लोहा के ऑक्साइड के कारण ही लेटेराइट मृदा का क्या होता है? रंग लाल होता है। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सात नंबर क्वेश्चन है कि इनमें से किस राज्य में काली मृदा पाई जाती है? जम्मू कश्मीर, झारखंड, राजस्थान, महाराष्ट्र। काली मृदा के से तीन क्वेश्चन पूछा जाता है। पूछा जाता है काली मृदा का दूसरा नाम क्या है, काली मृदा किसके लिए उपयुक्त है, ठीक है, और एक काली मृदा का सबसे अधिक विस्तार कहाँ है। तो दो क्वेश्चन तो वो पहले वाला दो क्वेश्चन पूछा जा चुका है, लेकिन ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया, ठीक है, इसलिए ये पूछा जा सकता है। तो काली मृदा का दूसरा नाम क्या होता है? तो रेगुर मृदा होता है। क्या होता है? रेगुर मृदा, ये भी याद रखिए। काली मृदा उपयुक्त किसके लिए? तो कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। किसके लिए? कपास के लिए। और आपको पूछेगा काली मृदा का सबसे अधिक विस्तार कहाँ है, तो सबसे अधिक विस्तार महाराष्ट्र में हो गया, ठीक है। इसके बाद आपको गुजरात में हो जाएगा, फिर कर्नाटक में, आंध्र प्रदेश में और तमिलनाडु में हो जाएगा, ठीक है। लेकिन सबसे अधिक विस्तार कहाँ है? तो महाराष्ट्र में। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन है कि पुरानी जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? बांगर, खादर, याबर, रेगड़। तो पुरानी जो जलोढ़ मिट्टी है इसको क्या कहा जाता है? तो इसको बांगर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बांगर। लेकिन नवीनतम जो नवीन जो होता है, नवीन जो क्या जलोढ़ मिट्टी होता है उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है खादर। दोनों याद रखिएगा कि पुरानी जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? बांगर। और नवी नवीन जो खादर, सॉरी नवीन जो जलोढ़ मिट्टी है उसको क्या कहा जाता है? तो उसको खादर कहा जाता है। खादर और बांगर क्लियर हो गया। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नौ नंबर है कि पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? वनोन्मूलन, गहन खेती, अति पशुचारण, अधिक सिंचाई। इसमें सब कारण सही है, लेकिन इसमें कह रहा है कि मुख्य कारण कौन सा है, सबसे अधिक उपयुक्त कौन है? तो सबसे अधिक सिंचाई जो है इसका मुख्य कारण है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। अधिक सिंचाई के कारण पंजाब में क्या हो रहा, भूमि निम्नीकरण हो रहा, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दस नंबर क्वेश्चन है कि मानस वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में अवस्थित है? गुजरात, उड़ीसा, असम, केरल। आपको या क्या कहते हैं राष्ट्रीय उद्यान याद करना पड़ेगा, काफी इंपॉर्टेंट है, इसे पूछा जाता है। दस पंद्रह हम लिखा देंगे आज, उसको आप नोट कर लीजिएगा। तो, तो मानस वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ हो गया? ये असम में हो जाएगा मानस। और एक याद रखना है, क्या कहते हैं, काजीरंगा, काजीरंगा ये कहाँ हो जाएगा? मानस और काजीरंगा आपको कहाँ हो गया? असम में हो गया। अगर केरल में पूछेगा तो यहाँ हो जाएगा पेरियार, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ हो जाएगा? केरल में। उड़ीसा में पूछेगा तो यहाँ सिमलीपाल हो गया, सिमली सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ हो गया? उड़ीसा में। अगर गुजरात में पूछेगा तो एक यहाँ याद रखना गिर राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, ये याद रख जाएगा, गौ से गुजरात, गौ से गिर। उड़ीसा में हो गया सिमलीपाल, असम में हो गया मानस और काजीरंगा, केरल में हो गया पेरियार, ठीक है। एक दो और याद रख लीजिएगा, जैसे झारखंड में, झारखंड में आपको पूछेगा तो झारखंड में आपको हो जाएगा पलामू, पलामू राष्ट्रीय उद्यान झारखंड हो गया। यूपी में पूछेगा तो वहाँ दुधवा हो गया, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। अगर वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल में पूछेगा, वेस्ट बंगाल तो यहाँ हो जाएगा आपको क्या कहते हैं, पश्चिम सुंदरबन, सुंदर सुंदरबन आपको वेस्ट बंगाल में हो जाएगा। और क्या कहते हैं यहाँ पे पूछेगा क्या कहते हैं राजस्थान, राजस्थान तो राजस्थान में आपको याद रखना है क्या कहते हैं घाना पक्षी विहार, ठीक है। तो झारखंड में हो गया पलामू, यूपी में हो गया दुधवा, वेस्ट बंगाल में हो गया सुंदरबन और राजस्थान में हो गया घाना पक्षी विहार, ठीक है। एक दो और लिख लीजिए। तो क्या बच गया अब? अब मध्य प्रदेश, हाँ मध्य प्रदेश एक बच गया, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश काफ़ी इंपॉर्टेंट, इसमें बहुत सारा है लेकिन याद रखना आपको बांधवगढ़, बांधवगढ़ ये हो गया कहाँ? मध्य प्रदेश में, प्लस कान्हा प्लस पन्ना, ये तीन याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये तीनों। मध्य प्रदेश में हो गया बांधवगढ़, कान्हा और पन्ना, ठीक है। मध्य प्रदेश हो गया, कर्नाटक बच गया, कर्नाटक भी लिख लीजिए को, कर्नाटक, कर्नाटक में आपको याद रखना बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बांदीपुर हो गया। और एक और याद रखिएगा यहाँ कर्नाटक में गांधी सागर, गांधी सागर, तो कर्नाटक में हो गया बांदीपुर और गांधी सागर, मध्य प्रदेश में बांधवगढ़, कन्ना, पन्ना, ठीक है, याद हो गया। अब इतना ही नोट कर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये सब, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसका क्या मानस वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में अवस्थित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, असम। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि देश में बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा? महात्मा गांधी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पंडित नेहरू, स्वामी विवेकानंद। तो देश में जो बांधों को भारत का मंदिर कहा वो पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा कहा गया। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन है कि नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर अवस्थित है? नर्मदा नदी, गोदावरी नदी, कृष्णा नदी, ताप्ती नदी। तो नागार्जुन सागर जो परियोजना है ये किस नदी पे है? तो कृष्णा नदी पे है। एक दो बांध याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट। अगर आपको पूछेगा सरदार सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध तो ये किस नदी पे पूछेगा? सरदार सरोवर बांध किस नदी पे है? तो ये नर्मदा नदी पे है। कौन सी नदी पे? नर्मदा नदी पे। काफी इंपॉर्टेंट है ये भी, ठीक है। एक और याद रखना, हीराकुंड। हीराकुंड बांध अगर आपको पूछेगा तो हीराकुंड बांध कहाँ हो जाएगा? ये महानदी पर है, ठीक है। तो क्या याद रखना है? सरदार सरोवर बांध कहाँ है? नर्मदा नदी पर। हीराकुंड बांध कहाँ है? तो महानदी पर। और नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर है? तो कृष्णा नदी पर। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि मैनग्रोव का सबसे अधिक विस्तार है अंडमान निकोबार द्वीप समूह के तटीय भाग में, सुंदरबन में, पश्चिमी तटीय प्रदेश में, पूर्वोत्तर राज्य में। तो मैनग्रोव का जो सबसे अधिक विस्तार है ये कहाँ है? सुंदरबन में, ठीक है। अगर पूछेगा सुंदरबन कहाँ है तो ये सुंदरबन कहाँ है? अभी जस्ट बताया कि वेस्ट बंगाल में, पश्चिम बंगाल में। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा सुंदरबन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन है कि महाराष्ट्र में अति जल दोहन में भूमिगत जल में किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ा? फ्लोराइड, क्लोराइड, आर्सेनिक, लो। आप देखते ही आर्सेनिक मारिए मारिएगा, लेकिन यहाँ देखिए आप बिहार में पढ़े होंगे, लेकिन महाराष्ट्र में यहाँ हम दे दिए हैं, ठीक है। तो महाराष्ट्र पूछे और एक याद रखिएगा, महाराष्ट्र प्लस राजस्थान पूछेगा, राजस्थान तो वहाँ जो भूमिगत जल के तत्व से संकेंद्रण किस तत्व का बढ़ा अगर ये पूछेगा तो वहाँ फ्लोराइड हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आपको बिहार और वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल में पूछेगा तो वहाँ आर्सेनिक हो जाएगा। बिहार क्या कहते हैं, बिहार प्लस बिहार प्लस पश्चिम बंगाल में पूछेगा तब वहाँ क्या हो जाएगा, तब वहाँ आपको आर्सेनिक मारना, क्या मारना है तब आर्सेनिक मारना। लेकिन महाराष्ट्र और राजस्थान में अति जल दोहन से भूमिगत में किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ा ये पूछेगा महाराष्ट्र और राजस्थान में, तब हो जाएगा फ्लोराइड। लेकिन बिहार और पश्चिम बंगाल में पूछेगा तो वहाँ आर्सेनिक हो जाएगा। कंफ्यूजन कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, आज क्लियर हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि वन संरक्षण एवं प्रबंधन की दृष्टि से वनों को वर्गीकृत किया गया, चार वर्गों में, तीन वर्गों में, पांच वर्गों में, इनमें से कोई नहीं। तो वनों को जो वर्गीकृत किया गया इसका दो आधार, एक तो वन संरक्षण एवं प्रबंधन की दृष्टि से बांटा गया और एक जो है इसका क्या घनत्व की दृष्टि से बांटा गया। अगर वन संरक्षण एवं प्रबंधन की दृष्टि से पूछेगा तब क्या हो जाएगा, तीन वर्गों में बांटा गया, ठीक है। लेकिन क्या कहते हैं घनत्व के हिसाब से आपको पूछेगा वनों को कितने भागों में बांटा गया, तो घनत्व के हिसाब से आपको पांच वर्गों में बांटा गया वन को, ठीक है। तो यहाँ क्या पूछ रहा है, संरक्षण एवं प्रबंधन से, तो संरक्षण से प्रबंधन से क्या हो जाएगा, तीन वर्गों में बांटा गया वन को। अगर पूछेगा कौन सा, तो आरक्षित वन, रक्षित वन और अवर्गीकृत वन हो जाएगा, ठीक है, क्लियर हो गया। अगर घनत्व के दृष्टि से पूछेगा पांच वर्गों में कौन सा बांटा गया, तो अत्यंत सघन वन पहला, सघन वन, खुले वन, झड़िया वन और मैनग्रोव हो जाएगा, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
छह नंबर क्वेश्चन है कि एक एनजीओ की वाणिज्यिक रिपोर्ट के अनुसार 1948 में विश्व में कितने हेक्टेयर भूमिगत भूमि पर वन का विस्तार है? 1948 के से पूछ रहा है, एक 1948 है, तिरसठ है, नब्बे है, 2005 है, तीन चारों हम लिखा देंगे, ठीक है। तो 1948 से जब पूछेगा तो उस समय कितने अरब हेक्टेयर था? तो चार अरब हेक्टेयर वनों का विस्तार था, ठीक है। ये कब हो गया? 1948 में कितना हो गया? चार अरब हेक्टेयर। अगर पूछेगा उन्नीस में कितना था तो उन्नीस में ये घटकर 3.8 अरब हेक्टेयर हो गया। और एक याद रखिएगा 1990 में भी हुआ था तो उस समय कितना हो गया था? घटकर 3.4 हो गया। लेकिन 2005 में ये क्या हुआ? बढ़कर 3.9 हो गया, ठीक है। कब? 2005 में। तो यहाँ 1948 में पूछ रहा है तो 1948 में कितना था? चार अरब हेक्टेयर, ठीक है। चारों ध्यान में रखिएगा, लेकिन ये क्वेश्चन जो है डायरेक्ट बुक में दिया हुआ, इसीलिए इसी को 1948 वाला ही पूछने की ज़्यादा संभावना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि भारत में घड़ियाल प्रजनन केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? मुरैना मध्य प्रदेश, सुंदरबन पश्चिम बंगाल, नामदफा अरुणाचल प्रदेश, जिम कार्बेट। घड़ियाल प्रजनन केंद्र याद रखना, और एक होता है सफेद बाघ प्रजनन, दो याद रखना, दोनों किताब में दिया हुआ। तो यहाँ क्या पूछ रहा है? घड़ियाल प्रजनन केंद्र, तो घड़ियाल जो प्रजनन केंद्र है ये मुरैना मध्य प्रदेश में है, ठीक है। लेकिन आपको पूछेगा सफेद बाघ, सफेद बाघ प्रजनन केंद्र कहाँ है? तो ये नंदन कानन उड़ीसा में है। कहाँ है? नंदन नंदन कानन उड़ीसा, ठीक है। नंदन कानन उड़ीसा में है कौन? सफेद बाघ प्रजनन केंद्र। और घड़ियाल प्रजनन केंद्र कहाँ है? मुरैना मध्य प्रदेश। दोनों ध्यान में रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे है, सब क्वेश्चन पूछ पढ़ लीजिए, जिससे क्या कर एग्जाम में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए, ठीक है। चालीस में चालीस ठोकना है। नेक्स्ट है अड़तालीस नंबर, भारत में बाघ परियोजना की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ सत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ पचहत्तर में। तो भारत में जो बाघ परियोजना की शुरुआत हुई वो कब हुई? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन अधात्विक खनिज का उदाहरण है? लोहा, मैंगनीज, बॉक्साइट, ग्रेफाइट। ग्रेफाइट तो पता होगा ये क्या है? अधातु है, लेकिन अधातु होते हुए ये क्या है? विद्युत का सुचालक है। तो इसका अधात्विक खनिज पूछ रहा है तो ग्रेफाइट क्या हो जाएगा? अधात्विक खनिज, option number D. Next question है बीस नंबर कि निम्न में से कौन सा लोह सॉरी अलोहयुक्त खनिज का उदाहरण है? मैंगनीज, निकेल, टंगस्टन, तांबा। तो क्या यहाँ पूछ रहा है अलोहयुक्त। मैंगनीज क्या है? ये तो लोहयुक्त है, निकेल भी लोहयुक्त है, टंगस्टन भी लोहयुक्त है, लेकिन तांबा जो है ये क्या है? अलोहयुक्त है। एक दो और याद रख लीजिएगा अलोहयुक्त खनिज, जैसे तांबा हो गया और क्या हो जाएगा? सीसा हो जाएगा आपको, ये सब क्या हो गया? अलोहयुक्त। प्लस क्या कहते हैं बॉक्साइट, ये भी क्या है? बॉक्साइट, ये भी अलोहयुक्त खनिज है, ठीक है। और टीन हो गया, टीन, उसके बाद क्या कहते हैं सोना चांदी, ये सब भी क्या हो जाएगा? सोना प्लस चांदी, ये सब क्या है? अलोहयुक्त खनिज है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि एक टन इस्पात बनाने में कितने मैंगनीज का उपयोग होता है? पाँच किग्रा, दस किग्रा, पंद्रह किग्रा, बीस किग्रा। तो एक टन इस्पात बनाने में जो मैंगनीज का उपयोग होता है वह दस किलो होता है। कितना होता है? दस किलो का उपयोग होता है। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा दस के जी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बाईस नंबर क्वेश्चन है कि संविधान की धारा इक्कीस का संबंध है वन्य जीवों तथा प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण, मृदा संरक्षण, जल संसाधन संरक्षण, खनिज संपदा संरक्षण। तो धारा इक्कीस का संबंध जो है ये वन्य जीवों एवं प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण से है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि पूर्वोत्तर राज्यों के एक सौ अट्ठासी आदिवासियों जिलों में देश के कुल क्षेत्र का कितना प्रतिशत वन है? पचहत्तर, अस्सी दशमलव जीरो पाँच, नब्बे दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत, साठ दशमलव ग्यारह प्रतिशत। तो पूर्वोत्तर राज्य के एक सौ अट्ठासी आदिवासी जिलों में जो कुल वन का क्षेत्रफल है वो है साठ दशमलव ग्यारह प्रतिशत। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि मेढक के प्रजनन क्रिया को बाधित करने वाला रसायन कौन सा है? बेंजीन, यूरिया, एंड्रीन, फास्फोरस। तो मेढक के प्रजनन क्रिया को जो बाधित करता है जो रसायन, उसका नाम है एंड्रीन। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि समुद्रीय क्षेत्र में राजनीतिक सीमा के कितने किलोमीटर क्षेत्र तक राष्ट्रीय संपदा निहित है? दस दशमलव दस किलोमीटर, पंद्रह दशमलव पाँच किलोमीटर, उन्नीस, बारह दशमलव नौ दो किलोमीटर, उन्नीस दशमलव नौ किलोमीटर। तो राष्ट्रीय संपदा जो सीमित है ये राजनीतिक सीमा से कितने किलोमीटर दूर तक? तो उन्नीस दशमलव दो किलोमीटर तक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। छब्बीस नंबर क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और पूछा गया है कि यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक केंद्र है डिगबोई, झड़िया, घटशिला, जादूगोड़ा। तो यूरेनियम का जो सबसे प्रमुख उत्पादक केंद्र है वो क्या क्या जादूगोड़ा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, कल्पक्कम परमाणु संयंत्र किस राज्य में अवस्थित है? महाराष्ट्र, राजस्थान, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश। तो ये परमाणु संयंत्र याद, याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट था। तो महाराष्ट्र में आपको कौन सा हो जाएगा? महाराष्ट्र में हो जाएगा तारापुर, तारापुर परमाणु संयंत्र। ये कौन सा है? ये पहला परमाणु संयंत्र है। आपको ये भी पूछेगा कि, कि पहला परमाणु संयंत्र कौन सा है, तो तारापुर है। ठीक है, तारापुर, तारापुर परमाणु संयंत्र कहाँ है? तो महाराष्ट्र में है। ठीक है, क्लियर हो गया। राजस्थान में आपको हो जाएगा राणा प्रताप सागर, राणा प्रताप सागर, प्रताप सागर परमाणु संयंत्र। ये कहाँ हो गया? राजस्थान में। तमिलनाडु में हो जाएगा कल्पक्कम, कल्पक्कम और एक कल्पक्कम और कुडनकुलम, कुडनकुलम, ये दोनों कहाँ है? तमिलनाडु में। उत्तर प्रदेश में अगर पूछेगा तो उत्तर प्रदेश में आपको नरोरा हो जाएगा। कौन सा? नरोरा। ठीक है, तो महाराष्ट्र में हो गया तारापुर, राजस्थान में राणा प्रताप सागर हो गया, तमिलनाडु में कल्पक्कम एवं कुडनकुलम दोनों हो गया, उत्तर प्रदेश में नरोरा हो गया। एक और याद रखना है गुजरात में, तो गुजरात में एक है कौन सा? काकरापार, काकरापार परमाणु संयंत्र। ठीक है, तो कितना हो गया? एक दो तीन चार पाँच छः परमाणु संयंत्र याद रखना है। कौन सा? महाराष्ट्र में तारापुर हो गया, राजस्थान में राणा प्रताप सागर हो गया, तमिलनाडु में कल्पक्कम एवं कुडनकुलम हो गया, उत्तर प्रदेश में नरोरा हो गया, गुजरात में काकरापार हो गया। क्लियर हो गया।
तो यहाँ क्या पूछ रहा है, कल्पक्कम पूछ रहा है, तो कल्पक्कम कहाँ है? कल्पक्कम और कुडनकुलम तमिलनाडु में, ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि गोंडवाना समूह की कोयले का निर्माण कहाँ हुआ था? बीस करोड़ वर्ष पूर्व, बीस लाख वर्ष पूर्व, तो बीस हजार वर्ष पूर्व, इनमें से कोई नहीं। तो गोंडवाना समूह की जो कोयले का निर्माण हुआ था ये बीस करोड़ वर्ष पूर्व हुआ था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ भारत का कितना प्रतिशत लोह उत्पादन करता है? पच्चीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत, उन्नीस प्रतिशत, सोलह प्रतिशत। तो सबसे अधिक अगर आपको पूछेगा तो सबसे अधिक जो लोह उत्पादन करता है वो कौन करता है? तो कर्नाटक करता है। कर्नाटक कितना करता है? तो पच्चीस प्रतिशत करता है, ठीक है। दूसरे स्थान पर छत्तीसगढ़ है। छत्तीसगढ़ ये कितना प्रतिशत करता है? तो ये बीस प्रतिशत करता है। तीसरे स्थान पर उन्नीस प्रतिशत में कौन है? उड़ीसा है, ठीक है। उन्नीस, उड़ीसा कितने स्थान पे? थर्ड स्थान पे उन्नीस प्रतिशत उत्पादन करता है और सोलह प्रतिशत गोवा उत्पादन करता है, ठीक है। चारों ध्यान में रखिएगा, सबसे अधिक कर्नाटक उत्पादन करता है, उसके बाद छत्तीसगढ़, उसके बाद उड़ीसा और गोवा। छत्तीस और कर्नाटक कितना करता है? तो पच्चीस प्रतिशत, छत्तीसगढ़ कितना करता है? बीस प्रतिशत, उड़ीसा उन्नीस प्रतिशत और गोवा सोलह प्रतिशत करता है, ठीक है। तो क्या पूछ रहा है? छत्तीसगढ़ पूछ रहा है कितना प्रतिशत? तो बीस प्रतिशत करता है लो इसका उत्पादन। और क्या कहते हैं कर्नाटक अगर पूछेगा तो पच्चीस प्रतिशत। ये दो ही याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहला दूसरा, पहला कौन हो गया? कर्नाटक, दूसरा छत्तीसगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन है कि बाबू बुदन की पहाड़ी किस राज्य में अवस्थित है? झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, कर्नाटक। तो बाबू बुदन की जो पहाड़ी है कर्नाटक में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो पार्ट फर्स्ट में तीस क्वेश्चन डिस्कस किए, पार्ट टू में ज़्यादा क्वेश्चन लाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तीन चार पार्ट में चलेगा, उसके बाद खत्म हो जाएगा, क्योंकि ये चैप्टर बहुत बड़ा है इसलिए पार्ट वाइज हमको करना पड़ा, ठीक है। नहीं तो लंबा वीडियो हो जाता, फिर आप लोग देखते नहीं, ठीक है। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद, जय हिंद।